So hey guys, क्या आप भी बनना चाहते हैं एक प्रोफेशनल वीडियो एडिटर? तो गाइस आपने एकदम परफेक्ट वीडियो को चूज किया है। इस video में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं Movavi video editing software का complete tutorial. Movavi video editing software का सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये सॉफ्टवेयर किसी भी पीसी में बहुत ही इजीली इंस्टॉल हो जाती है। इस सॉफ्टवेयर को किसी भी हाई ग्राफिक्स की जरूरत नहीं पड़ती है, लो एंड पीसी में भी बहुत ही इजीली इंस्टॉल हो जाती है और ये बहुत ही स्मूथली वर्क भी करती है। तो गाइस अगर आपको video editing नहीं आती है तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं Movavi video editing software को डिटेल में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस सॉफ्टवेयर के हेल्प से अपने वीडियो को प्रोफेशनल लेवल में एडिट कर सकते हैं। तो guys without wasting our time let's get started. So hey guys, यहाँ पर हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर। तो guys most of the users ने तो इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लिया होगा, जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया है उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहां से आप जाकर डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद गाइस आपके पास कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन का लोगो दिखेगा, सिंपली आप इसे ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद गाइस आपसे परमिशन मांगेगा, आप उसे अलाउ कर दीजिए, I mean okay कर दीजिए। ओपन करने ओके करने के बाद गाइस आपके पास जो ये सॉफ्टवेयर है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग रहा है तो हम रुक जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं गाइस ये सॉफ्टवेयर जो है ओपन हो चुका है। यहाँ पे हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, video editing, convert video, record, computer screens और भी बहुत सारी जो है यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए, फीचर्स दिए गए हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले एडिट वीडियो वाले सेक्शन के बारे में कि हम अपने कंप्यूटर के हेल्प से, इस सॉफ्टवेयर के हेल्प से कैसे video editing कर सकते हैं। तो गाइस आपको क्या करना है, सिंपली एडिट वीडियो वाले सेक्शन पे न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे सिंपली क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद गाइस देखेंगे आपके कंप्यूटर में एक नया टैब ओपन हो जाएगा। तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं यहाँ पर। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो टैब है ओपन हो चुका है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ इसके बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक फीचर्स के बारे में। तो गाइस ये जो आपको बॉक्स दिख रही है, टोटल बॉक्स, इस बॉक्स को हम प्रीव्यू बॉक्स कहते हैं। इसमें जितने भी आप वीडियो को एडिट करते हैं उसका सारा प्रीव्यू यहाँ पे शो होता है। इस बॉक्स में हम इस बॉक्स को हम मीडिया बिन कहते हैं। इसमें आप जितने भी फाइल को इंपोर्ट करोगे, I mean add करोगे, वो फाइल यहाँ पे शो होगा। ये जो आपको टूल दिख रहा है इसको हम एडिटिंग टूल कहते हैं। इसी टूल की हेल्प से आप अपने वीडियो को एडिट कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें गाइस ये बॉक्स की, तो इस बॉक्स को हम टाइमलाइन कहते हैं। ये स्पेशली आपके वीडियो के टाइम पे बेस होता है कि आप कौन से सेकंड पे क्या काम कर रहे हैं, किस चीज़ को कट करना है, तो आप इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा हेल्प ले सकते हैं। सो गाइस अब स्टार्ट करते हैं इस टूल के बारे में कि ये टूल किस काम आता है हमारे video editing करने के लिए। तो गाइस अगर बात करें सबसे पहले टूल की, तो यहाँ पे है ये फाइल इंपोर्ट। अगर इस पे अगर आप क्लिक करें तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि फाइल इंपोर्ट है, मीडिया बिन है, साउंड है, म्यूजिक है।
अगर बात करें गाइस फाइल इंपोर्ट और मीडिया बिन का, तो ये दोनों एक ही काम करता है। आप जिस भी फोल्डर को एडिट करते हो वो इस ऑप्शन के हेल्प से आप उस फोल्डर को अपने इस सॉफ्टवेयर में ऐड कर सकते हो। चलिए मैं आपको एग्जांपल में बता देता हूँ। मैं सिंपली फाइल इंपोर्ट पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे ऐड फाइल पे क्लिक करूंगा और जिस भी वीडियो या फिर फोटोज को मैं एडिट करना चाहता हूँ उसे मैं सिलेक्ट कर लूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं ओपन पे क्लिक करूंगा तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो दोनों वीडियो है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। अगर आप वही मीडिया बिन पे फाइल इंपोर्ट पे क्लिक करें तो वापस से आप उस फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं। मीडिया बिन पे क्लिक करें तो आपने जितने भी फाइल्स को इंपोर्ट किया वो सब यहाँ पे शो हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें साउंड की, तो साउंड में गाइस आपके पास बहुत सारे साउंड्स अवेलेबल है सॉफ्टवेयर के थ्रू। बाकी आप अपना भी साउंड्स यूज कर सकते हो इस वीडियो में। जैसे कि मैंने आपको बताया फाइल इंपोर्ट पे आपको क्लिक करना है और उस साउंड को चूज करना है जिसको आपको अपने वीडियो में यूज करना है। उसके बाद गाइज आप उस साउंड को अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइज म्यूजिक भी बहुत सारे दी गई है, आप यहाँ पे इस म्यूजिक को भी यूज कर सकते हैं या फिर चाहे तो आप अपने वीडियो के म्यूजिक को भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो गाइज यहाँ पे दिया है सैंपल वीडियोस। यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस दी गई। अगर आप इस ऑप्शन पे क्लिक करें तो यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस रिलेटेड दी गई है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये न्यूज़ का एक टेम्पलेट दिया गया है। इस टेम्पलेट की यूज़ करके आप एक न्यूज़ टाइप में वीडियो बना सकते हैं। ये काउंटडाउन है, तो इस तरीके से इस सभी वीडियोस को, इस शॉर्ट्स वीडियोस को आप अपने वीडियो में यूज़ करके और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो गाइस यहाँ पे आपको मिल जाता है बैकग्राउंड, जो कि आप अपने वीडियो के बैकग्राउंड के लिए यूज कर सकते हैं या फिर आ, किसी अदर चीज को शो करने के लिए इस बैकग्राउंड को आप यूज कर सकते हैं। तो गाइस अब बात करते हैं इस नेक्स्ट टूल की जो कि है फिल्टर। ये काफ़ी बेस्ट और काफ़ी ज़्यादा यूज करने वाला टूल है। इस टूल के हेल्प से गाइस आप अपने वीडियो के कॉन्ट्रास्ट को, ब्राइटनेस को चेंज कर सकते हो। आई I mean mean, ये ऑटोमेटिकली आपके वीडियो को एक ब्राइटनेस, एक फिल्टर दे देता है जिससे आपका वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग दिखता है। तो चलिए मैं आपको एक एग्जांपल में बता देता हूँ। जैसे कि मैंने मीडिया बिन में वीडियोस को सिलेक्ट किया था, मैं सिंपली इस वीडियो को टाइमलाइन में लाके ड्रॉप कर देता हूँ। ड्रॉप करने के बाद गाइस यहाँ से मैं एक वीडियो को डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के लिए सिंपली मैं एक वीडियो पे क्लिक करूंगा, डिलीट पे क्लिक करूंगा और ये जो वीडियो है डिलीट हो चुका है। अब हम बात करते हैं कि इसमें फिल्टर कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको फिल्टर वाले सेक्शन पे आना है और जो भी फिल्टर आपको अपनी वीडियो में अप्लाई करना है सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है, ड्रैग करना है और लाके अपने वीडियो में ड्रॉप कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा फिल्टर था वो हमारे वीडियो में बहुत ही ईजिली जो है अप्लाई हो चुका है। तो गाइस इस तरीके से आप अपने वीडियो में किसी भी फिल्टर को अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की जो कि है ट्रांजिशंस। ट्रांजिशंस के हेल्प से गाइस आप एक्चुअली दो वीडियो को एक साथ ऐड करके एक बहुत ही अच्छी तरीके से एनिमेट कर सकते हो। चलिए मैं आपको एक एग्जांपल भी बता देता हूँ। मान लीजिए ये एक वीडियो और मैं दूसरा वाला भी वीडियो यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। जैसे कि मैंने ये वाला वीडियो यहाँ पे ऐड कर लिया। सॉरी गाइस, यहाँ पे दोनों वीडियो ऐड हो गए। मैं एक वीडियो को डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये दो वीडियो ऐड हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो वीडियो को ऐड कर लिया है। अब सिंपली मैं ट्रांजिशन वाले सेक्शन पे जाऊंगा और यहाँ पे जो भी मुझे ट्रांजिशन अच्छा लगेगा मैं सिंपली उसे सिलेक्ट कर लूंगा। जैसे कि मैं मान लीजिए ये वाला ट्रांजिशन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसको क्या करना है, ड्रैग करना है और आपको यहाँ पे लाकर इसे ड्रॉप कर देना है। ड्रॉप करने के बाद गाइस आप वीडियो को एक बार प्ले करके देख लीजिए, फिर बताइएगा कि ये ट्रांजिशन कैसा लगा। देख सकते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से एनिमेट होकर आपका जो सेकंड वाला वीडियो है वो स्टार्ट होता है। तो इस तरीके से आप अपने वीडियो में ट्रांजिशन को यूज कर सकते हैं। सो हे गाइस, अब बात करते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट टूल की जो कि है टेक्स्ट। तो गाइस यहाँ पे इस टेक्स्ट के बारे में मुझे ज़्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है। जैसे कि आप सभी को पता है हम टेक्स्ट क्यों यूज करते हैं, किस लिए यूज करते हैं। बस मैं गाइस आपको ये बता दूं कि यहाँ पे बहुत सारे जो है टेम्पलेट दिए गए हैं, आप इन सभी को अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। ये एक्चुअली फ्री है और आपके फ्री सॉफ्टवेयर्स में भी ये सब टेक्स्ट अवेलेबल रहेंगे। तो गाइस अब बात करते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट टूल की जो कि है स्टिकर्स। तो गाइस यहाँ पे स्टिकर्स, बहुत सारे स्टिकर्स अवेलेबल है, मोस्ट ऑफ the सभी इमोजीज अवेलेबल है और जितने भी एंगल्स है सब अवेलेबल है। तो आप इन सभी स्टिकर्स का आप अपने वीडियोस में यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट टूल की जो कि है ऑल टूल। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल है आज की इस वीडियो में। तो गाइस यहाँ पे मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा थोड़ा सा ध्यान देने के लिए। अब गाइस अगर हम ऑल टूल पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे दो टूल मिल जाते हैं, एक है video editing और दूसरा है ऑडियो editing. बात करें गाइस video editing की तो यहाँ पे आपको बहुत सारे जो है टूल मिल जाते हैं, जैसे कि colour adjustments, crop and rotate, overlay, pan and zoom, stabilizations, animations, highlight and conceals, chroma keys, scene detection, logo, slow motion. अगर हम ऑडियो editing पे क्लिक करें तो गाइस आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिल जाते हैं, equaliser, noise removal, audio effect और बीट डिटेक्शन। ठीक है, अब हम एक एक करके इन सभी टूल के बारे में बात करते हैं कि आखिर ये टूल हम किस काम के लिए यूज कर सकते हैं। बात करें गाइस सबसे पहले टूल की जो कि है कलर एडजस्टमेंट। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया इफेक्ट और कलर एडजस्टमेंट दोनों सेम है, बस थोड़ा सा ये डिफरेंट है कि आप कलर एडजस्टमेंट के हेल्प से मैनुअली आप कलर को एडजस्ट करके इफेक्ट यूज कर सकते हो। यहाँ पे अगर इजी में क्लिक करें तो आपको चार ऑटो मतलब यहाँ पे ऑलरेडी दिए गए, आप इन सभी को यूज कर सकते हो। अगर आप एडवांस में क्लिक करें तो यहाँ से आप मैनुअली अपने जो है वीडियो के कलर को एडजस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें क्रॉप एंड ओवरले, तो गाइस यहाँ से आप अपने वीडियो को क्रॉप कर सकते हो और रोटेट भी कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है ओवरले। ओवरले के हेल्प से गाइस आप फर्स्ट वीडियो पे अपना सेकंड वीडियो यूज कर सकते हो। चलिए मैं आपको एक एग्जांपल में बताता हूँ। जैसे कि ये वीडियो मेरा फर्स्ट वीडियो है और ये जो बुक है इसको मैं इसके ऊपर यूज करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं सिंपली इसको ऊपर ड्रैग करके ड्रॉप कर दूंगा। उसके बाद मैं इस वीडियो को सिलेक्ट करूंगा, ओवरले पे क्लिक करूंगा और यहाँ से जो भी जिस भी साइड में आपको ये सेकंड वाला वीडियो प्ले करना है उसको यहाँ पे चूज कर लेना है। जैसे कि मैं ये फर्स्ट वाला क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा वीडियो है वो एडजस्ट हो चुका है। यहाँ से आप मैनुअली भी इसे एडजस्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो गाइस यहाँ पे और भी बहुत सारे जो है ओवरले दिए गए हैं, तो आप इन सभी ओवरलेस को यूज कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको इसको कहाँ यूज करना है और किस काम के लिए यूज करना है। नेक्स्ट ऑप्शन है गाइस पैन एंड जूम। ये ऑप्शन काफी ज्यादा बेस्ट लगता है मुझे इस सॉफ्टवेयर में। चलिए मैं बताता हूँ आखिर इसमें क्या खास बात है। तो गाइस मान लीजिए ये जो वीडियो है यहाँ, ये इस वीडियो को मैं सिंपली सिलेक्ट कर लेता हूँ, इसको मैं ओवरले से हटा देता हूँ पहले। तो गाइस यहाँ पे ये वीडियो मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं सिंपली क्लिक करूंगा जूम इन, ठीक है। अब जूम इन पे क्लिक करूंगा और इस जूम इन को मैं इस वीडियो पे लाके जिस भी पार्ट पे आपको जूम इन करना है वहां पे ड्रैग कर देना है, इसको ड्रॉप कर देना है, ठीक है। ड्रॉप करने के बाद गाइस आपके पास कुछ इस तरीके का एक छोटा सा स्क्वायर दिखेगा, रेक्टेंगल दिखेगा। आपको इस रेक्टेंगल को जहां भी जूम करना है उस स्पेस पे, उस जगह पे लाके इसे ड्रॉप कर देना है। जैसे कि मान लीजिए मैं इस जगह पे रोटेट आ, मतलब जूम करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। अब मैं इस वीडियो को प्ले करूंगा तो देखिएगा कितनी अच्छी तरीके से ये जूम हो जाएगा। यहाँ पे मैंने वीडियो को प्ले किया, अब ये डायरेक्टली जाके वहां पे जूम हो जाएगा। तो इस तरीके से गाइस आप अपने वीडियो में पैन एंड जूम का फीचर्स इस्तेमाल कर सकते हो, I mean use कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है स्टेबलाइजेशन का। ये ऑप्शन स्पेशली मूवीज मेकर को मूवीज मेकर यूज करते हैं, because ये ऑप्शन एक्चुअली किसी भी चीज को स्टेबल करने के लिए यूज किया जाता है। मान लीजिए आप कोई वीडियो को बना रहे हो, शूट कर रहे हो, कुछ ज्यादा वीडियो मूव हो रहा है, तो ये ऑप्शन यूज कर सकते हो और अपने वीडियो को स्टेबल कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है एनिमेशन, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था। सेम वैसा ही आप मान लीजिए कोई भी एनिमेशन को चूज करना है, आपको यहाँ से ड्रैग करना है, यहाँ पे लाके ड्रॉप कर देना है। ड्रॉप करने के बाद गाइस अगर आप वीडियो को प्ले करेंगे तो यहाँ पे ये जो आपको यहाँ पे मैंने जहाँ ड्रॉप किया है, यहाँ से ये नीचे की तरफ स्लाइड हो जाएगा। जो भी आपको एनिमेशन यूज करना है वहाँ पे वो डिपेंड करता है आप कौन सा एनिमेशन को यूज करते हो। मैं डाउनवर्ड का चूज किया हूँ, इसके लिए ये नीचे की तरह जो है बढ़ते जाएगा। तो देखते हैं इस वीडियो को, देखिए इस तरीके से आप एनिमेशन को यूज कर सकते हो अपने वीडियो में। नेक्स्ट ऑप्शन है हाईलाइट एंड कंसील। ये ऑप्शन एक्चुअली किसी भी पार्ट को हाईलाइट करने के लिए या फिर किसी भी पार्ट को ब्लर करने के लिए यूज किया जाता है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हाईलाइट कैसे करते हैं, ठीक है। आपको सिंपली हाईलाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से हाईलाइट और कंसील दो ऑप्शन है, आपको हाईलाइट पे चूज करना है और ये आपको रेक्टेंगल दिख रहा है, इसको वहां पे लाके ड्रॉप करना है जिस चीज को आपको हाईलाइट करना है। मान लीजिए मैं मुझे ये वाला जो पार्ट है इसको हाईलाइट करना है, मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक करूंगा, अप्लाई पे क्लिक करूंगा। अब ये पूरे वीडियो में उतना ही जगह जो है हाईलाइट होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए आपको आधे वीडियो में हाईलाइट करना है तो आप सिंपली वीडियो को चूज कीजिए, कट कीजिए और इस पार्ट में अगर आपको हाईलाइट करना है तो हाईलाइट एंड कंसील पे क्लिक करना है। हाईलाइट पे आके जिस भी पार्ट को आपको हाईलाइट करना है वहां पे इसको ड्रैग ड्रॉप करना है, अप्लाई करना है। अब देखिए मैं इस वीडियो को प्ले करता हूँ तो इतना ही दूर जो है ये हाईलाइट होगा, ठीक है। अब बात करते हैं गाइस इस वीडियो के नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है कंसील। कंसील एक्चुअली किसी भी चीज को ब्लर करने के लिए यूज होता है। चलिए मैं आपको एग्जांपल में बता देता हूँ। अब मान लीजिए मुझे ये जो ग्रीन वाला पार्ट है इसे ब्लर करना है, तो मैं सिंपली इस रेक्टेंगल को उठा के वहां पे ड्रॉप कर दूंगा। ड्रॉप करने के बाद गाइस यहाँ पे अप्लाई करूंगा। अब देखिए मैं इस वीडियो को प्ले करता हूँ तो वहां पे पूरी तरीके से ब्लर हो जाएगा, यहाँ वहां पे आपको कुछ भी क्लियर नहीं दिखेगा। तो इस तरीके से आप अपने वीडियो में ब्लर कर सकते हो। तो गाइस पहले मैं इस वीडियो को टोटली क्लीन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं वीडियो को पहले के जैसा बना दिया। अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है क्रोमा की। क्रोमा की के हेल्प से गाइस आप अपने वीडियो के बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हो, किसी भी वीडियो के बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हो, चाहे वो ग्रीन हो, रेड हो, ब्लू हो, कोई भी कलर का अगर आपका बैकग्राउंड है आप उसे इजीली रिमूव कर सकते हो। चलिए मैं आपको एक एग्जांपल में बता देता हूँ। सिंपली मैं मैं यहाँ से कोई एक बैकग्राउंड को यूज करता हूँ और ये वाले बैकग्राउंड को लाके मैं यहाँ पे ड्रॉप कर देता हूँ, ठीक है। और इसको मैं इस वीडियो के ऊपर ला देता हूँ। अब मैं सिंपली क्रोमा की पे क्लिक करूँगा, इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करूँगा और मैं सिंपली जिस भी कलर को रिमूव करना है सिंपली मैं वहां पे जाके क्लिक करूंगा। अब देख सकते हैं कितने इजीली तरीके से जो इसका बैकग्राउंड था वो रिमूव हो चुका है। यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, आप उसके ब्राइटनेस को, उसके लेटेंसी को, नॉइज को मतलब कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है सीन डिटेक्शन। सीन डिटेक्शन का यूज कब किया जाता है? जब आपके वीडियो में कोई सीन कैप्चर कर रहे हो या फिर आपके वीडियो में थोड़ा भी मूव हो रहा है, आपका वीडियो अगर थोड़ा भी मूव हो रहा है तो वहां पे आप सीन डिटेक्शन के यूज कर सकते हो। यहाँ पे मूवमेंट नहीं है इस वीडियो में। मैं आपको सबसे पहले वीडियो को प्ले करके बता देता हूँ। पहले मैं इसके इफेक्ट को जो है रिमूव कर देता हूँ। मैंने इसके इफेक्ट को रिमूव कर दिया। मैं आपको इस वीडियो को प्ले करके बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको कोई भी मूवमेंट नहीं दिख रहा है। अगर आपके वीडियो में कोई भी मूवमेंट है तो आप वहाँ पे सीन डिटेक्शन का यूज कर सकते हो। ये स्पेशली जहाँ पे आपका मूवमेंट होता है उस पार्ट को स्लिप कर देता है। स्लिप मतलब आपके वीडियो को कट कर देता है वहाँ पे, और वहाँ पे आपका एक सीन डिटेक्ट हो जाता है। मतलब ऑटोमेटिकली वो पीसी के थ्रू आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पे मूवमेंट हो रहा है। नेक्स्ट ऑप्शन है लोगो। यहाँ से गाइज आप अपने चैनल, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के लोगो को अटैच कर सकते हो। सिंपली आपको लोगो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ऐड लोगो पे क्लिक करना है, जिस भी लोगो को ऐड करना है सिंपली आप उसे सिलेक्ट कीजिए और अपने वीडियो में उसे ऐड कर लीजिए। नेक्स्ट ऑप्शन है स्लोमो। इस ऑप्शन का यूज ज़्यादातर स्लोमो वीडियोस बनाने के लिए, शॉर्ट वीडियोस को बनाने के लिए यूज किया जाता है। पंद्रह से बीस सेकंड के स्लोमो को बनाने के लिए यूज किया जाता है। अब मान लीजिए यहाँ पे ये जो वीडियो है इसके कुछ पार्ट को मुझे स्लोमो करना है, तो मैं सिंपली जिस भी पार्ट को मुझे स्लोमो करना है वहाँ पे मैं कट कर लूँगा। कट करने के बाद उस पार्ट को सिलेक्ट करूँगा और उसका स्लो मोशन कितना चाहिए मैं सिंपली उसे सिलेक्ट कर लूँगा। Fifty percent, hundred percent, ten percent कैसा चाहिए आपको स्लोमो उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको वीडियो प्ले करके देखना है, वहाँ पे आपका जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो प्ले होगा। ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन जो है गाइस ऑडियो editing. इसके बारे में मैं नेक्स्ट पार्ट में बात करूंगा because ये काफ़ी ज़्यादा जो है इंटरेस्टिंग टूल है। इस टूल के लिए मुझे कोई ना कोई एक ऑडियो क्लिप की ज़रूरत पड़ेगी जो कि अभी मेरे पास नहीं है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में, इस ऑडियो टूल के बारे में मैं आपको ज़रूर से ज़रूर बताऊंगा।
सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हमने Movavi video editing software के जितने भी बेसिक फीचर्स थे उसको कवर किया। अगली वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा कि इस सॉफ्टवेयर के हेल्प से video editing कैसे की जाती है। अगर मैं इसी वीडियो में बताता तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाता है और आप भी बोर हो जाते थे, इसलिए मैंने इस वीडियो में नहीं बताया। इसका नेक्स्ट पार्ट मैं जल्दी इसी यूट्यूब चैनल पर डालने वाला हूँ। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गाइस बाय बाय।